निर्वाचन आयोग के निर्देश पर bhagalpur में तमाम राजनीतिक दलों के साथ निर्वाची पदाधिकारी सुब्रत सेन ने समीक्षा भवन में विशेष बैठक की। चूंकि आगामी दो हज़ार चौबीस में लोकसभा का चुनाव होना है, उस बाबत बूथ की समीक्षा, नए वोटरों को जोड़ने की प्रक्रिया और मृत वोटर का नाम विलोपित करने के निर्देश चुनाव आयोग से मिले हैं। इसी कड़ी में बैठक का आयोजन किया गया।
सभी राजनीतिक दल के प्रतिनिधि और जितने हमारे माननीय विधायक, माननीय सांसद हैं, तो उनके साथ जो भारत निर्वाचन आयोग का गाइडलाइन होता है, आप लोग सब लोग जानते हैं कि अगले वर्ष जो है वो लोकसभा आम चुनाव होना है, उसको लेकर के बूथ का जो रेशनलाइजेशन का काम होता है, युक्तिकरण का, कि जहां जिस बूथ पर पंद्रह सौ से ज़्यादा वोटर हैं उनको एकदम नज़दीक के बूथ पर या उस भवन पर जो दूसरा बूथ है वहां हम लोग शिफ्ट करा दें। आ, उसके युक्तिकरण को लेकर के आज बैठक हुई है और अभी समरी रिवीजन भी जो है वो भी स्टार्ट होना है, जिसमें जो मृत व्यक्ति हैं जिनका नाम अभी भी वोटर लिस्ट में है आ, उनका नाम हटाने का, जो नए लोग जो अठारह साल के हो रहे हैं उनका नाम जोड़ने का, तो उसको लेकर के भी सभी राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों को बताया गया है। और जो युक्तिकरण का काम है इसको समयबद्ध तरीके से हम लोग कंप्लीट करा करके निर्वाचन आयोग को हम लोग भेज देंगे और फिर फिर फाइनली वहाँ से अप्रूवल होना है।
bhagalpur के सुल्तानगंज के अजगैबीनाथ धाम में D M Subrat Kumar Sen, S S P Anand Kumar के साथ जिला व प्रखंड के पदाधिकारियों के साथ नमामि गंगे घाट, अजगैबीनाथ गंगा घाट, कच्ची कांवरिया पथ का निरीक्षण कर जायजा लिया गया। इस दौरान डी एम सुब्रत कुमार सेन ने प्रखंड के पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश देते हुए पार्किंग स्थल कांवरिया पथ गंगा घाट का प्रतिदिन निरीक्षण करने का निर्देश दिया गया। इस दौरान डी एम सुब्रत कुमार सेन ने मीडिया को बताया कि दो माह श्रावणी मेला हो रहा है, मलमास श्रावण चल रहा है। दोनों माह में सरकार के द्वारा सभी व्यवस्था कांवरियों को दी जा रही है। गंगा का जलस्तर बढ़ते घटता रहता है। बाढ़ की स्थिति अभी नहीं है। बाढ़ को लेकर सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। नगर परिषद के कई वार्ड में जल जमाव की समस्या पर कहा कि बारिश होने पर जल जमाव हो गई है, जो नगर परिषद के द्वारा जल जमाव हटाने का कार्य युद्ध स्तर से किया जा रहा है। एस एस पी आनंद कुमार ने मीडिया को बताया कि दो माह का श्रावणी मेला में कांवरियों को बेहतर सुरक्षा व्यवस्था की गई है। इसी को लेकर श्रावणी मेला क्षेत्र का जायजा लिया जाएगा। कांवरियों को बेहतर सुरक्षा मिले, इसके लिए पुलिस पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। इस दौरान A D M S D O Dhananjay Kumar, B D O Manoj Kumar Murmu, C O Amit Raj, पंचायती राज पदाधिकारी सह कार्यपालक पदाधिकारी नीलिमा कुमारी, थानाध्यक्ष प्रियंजन कुमार सहित जिला व प्रखंड के तमाम कर्मचारी मौजूद रहे।
मेला का इस बार दो माह तक जो है वो आयोजन हो रहा है और आप देख रहे हैं कि राज्य सरकार के द्वारा पूरी व्यवस्था की गई है सारे विभागों के द्वारा, और मलमास के कारण इस बार इकतीस अगस्त तक मेले का आयोजन होगा। सारी व्यवस्थाएं बिल्कुल चुस्त दुरुस्त है, एक महीने से ज़्यादा का समय बीतने के बाद भी, और समय के साथ जो भी यहाँ कमी हम लोगों को मिलती है तो यहाँ सारे विभाग के भी पदाधिकारी हैं। सामान्य प्रशासन विभाग से कई सीनियर डिप्टी कलेक्टर्स को यहाँ डिप्यूट भी किया गया है विभिन्न जिलों से, वो लोग भी पूरी व्यवस्था पर नज़र रखे हुए हैं। मेला दंडाधिकारी के रूप में डायरेक्टर साहब, एस डी ओ, सारे पुलिस के पदाधिकारी स्थानीय के साथ साथ जो एस डी पी ओ, सभी पदाधिकारी लगातार लगे हुए हैं। कहीं कोई समस्या नहीं है और इस बार कोई आप देख भी रहे हैं किसी तरह की कोई मेजर शिकायत भी नहीं है। जो थोड़ी बहुत समस्याएं आती हैं उसका हम लोग इमीडिएट निराकरण करते हैं। चौबीस घंटा कंट्रोल रूम चल रहा है, तो बहुत अच्छे तरीके से अब जो आगे का पंद्रह बीस दिन और रह गया है, बीस दिन से ज़्यादा, उसको हम लोग बढ़िया से संपन्न कराएंगे। आ, पिछले साल से एक बड़ी शुरुआत हम लोगों ने की है, पर्यटन विभाग से अनुरोध किया था, तो पूरे माह भर पहली बार जो है पिछले साल आज के इतिहास में एक माह कार्यक्रम चला था और इस बार जो है चूँकि दो माह का मेला है तो दो माह तक कलाकारों का प्रतिदिन जो है यहाँ पे कार्यक्रम हम लोग आयोजित धांधी बिलारी और जगहों पर जो हम लोग कराते हैं। और सोमवार को जो राष्ट्रीय स्तर के बड़े कलाकार हैं उनका जहाज घाट में भी होता है। तो सारी व्यवस्थाएं चुस्त दुरुस्त है और आगे भी हम लोग बढ़िया से आ, मेला संपन्न कराएंगे। बस लोगों से मेरी ये अपील है कि चूँकि नदी के जल स्तर में लगातार बढ़ोतरी हो रही है और गंगा जी में, गंगा नदी में हम लोग जानते हैं कि सारी नदियाँ, मतलब उत्तर भारत की नदियाँ आकर के मिलती हैं, तो कहीं भी नदी आ, किसी भी सहायक नदी का अगर बढ़ता है जलस्तर तो गंगा का जलस्तर ऑटोमेटिक बढ़ता है और अभी बढ़ेगा भी। नदी खतरे के निशान से नीचे है, बाढ़ की कोई स्थिति नहीं है, लेकिन चूँकि नदी का जलस्तर बढ़ रहा है, नदी में फ्लो काफ़ी ज़्यादा है, तो जो बैरिकेडिंग है उससे आगे की तरफ बिल्कुल लोग ना जाएं। अनाउंसमेंट भी हम लोग करा रहे हैं और लोगों को भी अपने सुरक्षा का ख्याल रखना चाहिए। जो प्रशासन पुलिस का जो भी निर्देश है उसका अनुपालन करना चाहिए और बैरिकेडिंग के पास ही जो है लोग नहाएं, जो भी डायरेक्शन है प्रशासन का उसका अनुपालन करें। यही मेरी लोगों से अपील है।
सर सर की बात हुई थी सर, लेकिन वो तो खुलेआम देखा जा रहा है।
हाँ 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 नहीं, इसमें जो है अभी चूँकि नए कार्यपालक पदाधिकारी आ गए हैं प्रफुल्ल जी, तो अगर अभी फिर चूँकि दो महीने का मेला है और अगर स्थानीय जो दुकानदार है प्लास्टिक का अगर उपयोग कर रहे हैं, बिल्कुल कठोर कार्रवाई जो है वो सुनिश्चित कराइए। एस डी ओ साहब भी हैं, आज ही इस पर रेड कराइए। बीच में एकदम बंद हो गया था, फिर हो सकता है कि कार्रवाई नहीं है, फाइन भी लगाइए, जब्त भी करिए। तो अभी हम लोगों के जाने के बाद थाना से फोर्स भी ले लीजिए, आप खुद निकल जाइए, अंचल अधिकारी ये लोग सब लोग, चूँकि इसमें जो है बिल्कुल स्पष्ट निर्देश है कि प्लास्टिक का एकल उपयोग का जो प्लास्टिक है, सिंगल यूज प्लास्टिक जो होता है, उसका उपयोग प्रतिबंधित है। पूरे मेला क्षेत्र में कहीं भी उसका उपयोग नहीं होगा और हम लोगों को ऐसे भी सिंगल यूज प्लास्टिक का बिल्कुल इसमें गाइडलाइन बनी हुई है, उसका यूज़ नहीं करना चाहिए।
वार्ड में सर जल जमाव है, इसके लिए सर क्या निर्देश?
देखिए, बहुत बारिश हुई है, हम लोग सब लोग जान रहे हैं कि इधर जो आठ दिन में बारिश हुई है, जो डिफिशियंसी थी उसको भी क्रॉस करके अब सरप्लस हो गया है।
उसमें भी सुल्तानगंज के एरिया में पूरे जिले की तुलना में आप आंकड़ा देखेंगे तो एवरेज से ज़्यादा बारिश हुई है। तो अभी पूरी नगर परिषद की टीम भी लगी हुई है। जैसे कल भी हम लोग को शिकायत मिली थी तो तुरंत इन लोगों ने अपने सारे मशीनरी को मूव किया था और मतलब हमको लग रहा है अगले चौबीस घंटे में कल तक जो है स्थिति सामान्य हो जाएगी। नेचुरल वे में भी पानी निकल जाएगा और जहाँ जम पानी का जमाव है वो लोग मोटर लगा के भी निकल
सर कोसी कोसी और गंगा का जलस्तर जो बढ़ा, किस तरह से तैयारी है सर जिला
जाति जाति आधारित गणना को लेकर
देखिए, कोसी का जो अभी का आंकड़ा है मेरे पास, अभी कल रात तक इवन सुबह तक भी दो लाख क्यूसेक से ज़्यादा डिस्चार्ज कोसी बराज से हो रहा था, घट करके एक लाख सत्तर हज़ार उससे नीचे आ गया है।
प्रशासन की?
कोसी अभी जो हम लोगों का वार्निंग लेवल है उस पर भी नहीं पहुंची है, डेंजर लेवल, और उसके बाद जब ऊपर आधा एक मीटर पहुंचता है तब दिक्कत आती है। नदी में पानी बढ़ रहा है, जैसा मैंने आपको बताया कि कोसी में भी बढ़ रहा है, गंगा में भी पानी बढ़ रहा है और पानी बढ़ेगा फिर घटेगा भी उस हिसाब से।
गंगा
लेकिन कोसी में अच्छी बात यह है कि डिस्चार्ज जो नेपाल में बारिश हो सकता है कि होना बंद हुआ होगा तो डिस्चार्ज घटना शुरू हो गया, दो लाख से नीचे आ गया, कहीं कोई घबराने वाली बात नहीं है। चौबीस घंटा अभियंता जो है वो जितने तटबंध है हम लोगों के कोसी गंगा में, मेनली तो नौगछिया अनुमंडल में सब लोग कैंप कर रहे हैं। एस डी ओ ने भी कल विजिट किया था, सारे पदाधिकारी लगे हुए हैं, कहीं कोई खतरे की बात नहीं है। अभी डेंजर लेवल से एक मीटर से ज़्यादा जो है दोनों नदी नीचे है।
तैयारी पूरी।
जाति गणना को लेकर सर क्या आवश्यक निर्देश, जाति गणना को लेकर क्या आवश्यक निर्देश निर्देश दिया गया?
हाँ, जाति गणना का काम देखिए, जो फील्ड स्तर पे जो डेटा कलेक्शन का काम है वो कंप्लीट हो गया है, डेटा एंट्री का काम हो रहा है, तो उसमें सर्वर की समस्या राज्य स्तर पर है, क्योंकि अचानक से बिना टेस्टिंग के जो है वो हम लोग काम अचानक से, जैसा आप लोग जानते हैं ऑनरेबल हाई कोर्ट का इस पर रोक हटा तो फिर काम शुरू हुआ है। तो टीम पटना से भी लगी हुई है, लगातार उसमें सुधार भी हो रहा है और डेटा एंट्री का काम अभी मैंने देखा भी नगर परिषद में, अब आज सुबह से स्मूथ हो गया है और जो थोड़ी बहुत समस्या आ रही है तो उसको हेडक्वार्टर लेवल से दूर भी किया जा रहा है। हमको लग रहा है कल तक मैक्सिमम परसों तक जो है एंट्री का काम खत्म हो जाएगा। इसके बाद सुपरवाइजर को वेरिफिकेशन करना है, चार्ज ऑफिसर एस डी एम और डी एम के लेवल से अप्रूवल होना है, तो वो आगे आने वाले समय में हो जाएगा।
अब आपके शहर bhagalpur में खुल चुका है पूरे बिहार का सबसे बड़ा और premium salon Look Salon. Look Salon में आपको लेडीज और जेंट्स दोनों के लिए सर्विसेज उपलब्ध हैं। लेडीज के लिए hair styling, party makeup, bridal makeup, hair texture, hair treatment, facial and rituals, hands and feet, nail care जैसी सुविधाएं, तो जेंट्स के लिए hair cut and finish, hair colour, hair texture, hair treatment, skin care, beard grooming जैसी सुविधाएं उपलब्ध है। लुक सैलून अपनी सभी प्रकार की सर्विसेज पर बीस परसेंट की भारी छूट दे रही है। तो अगर आप भी लुक सैलून के बेहतरीन प्रीमियम सर्विसेज की चाहत रखते हैं तो अभी बुकिंग कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट के लिए आप mobile number nine one nine nine zero six two six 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 पर संपर्क कर सकते हैं या फिर W W W look salon dot in पर जाकर ऑनलाइन अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं।
इन दिनों पूरे बिहार में हाई कोर्ट के निर्देश पर फिर से पूरे प्रदेश में जातिगत जनगणना जारी है। भागलपुर के सुल्तानगंज प्रखंड में जातिगत जनगणना की प्रगति की समीक्षा करने वाले जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन सदर अनुमंडल पदाधिकारी धनंजय कुमार के साथ सुल्तानगंज के नवनिर्मित नगर सरकार भवन पहुंचे, जहां उन्होंने जातिगत जनगणना कर रहे पर्यवेक्षकों और प्रगणक से जनगणना करने के तौर तरीकों की जानकारी हासिल की और कई दिशा निर्देश पर्यवेक्षकों को दिया। इस दौरान जिलाधिकारी ने बताया कि जातिगत जनगणना का कार्य काफी तेजी से चल रहा है। सर्वर डाउन होने के कारण कुछ परेशानी हो रही है, लेकिन अगले दो से तीन दिनों में पूरे जिले में जातिगत जनगणना का कार्य पूरा हो जाएगा। समीक्षा के दौरान नगर परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी प्रफुल्ल कुमार यादव, बी डी ओ मनोज कुमार मुर्मू, अंचलाधिकारी अमित राज सहित बड़ी संख्या में पर्यवेक्षक और परगणक मौजूद थे। सहायक कमांडेंट आर एफ एक सौ चौवालीस अल्फा के अभिषेक कुमार ने गांधी शांति प्रतिष्ठान के अध्यक्ष प्रकाश चंद्र गुप्ता, संचालक तकी अहमद जावेद और महबूब आलम के साथ बैठक की। बैठक की अध्यक्षता करते हुए अभिषेक कुमार ने कहा, हमारा यह बटालियन आर ए एफ एक सौ चौवालीस अल्फा है। हम तीन दिनों से भागलपुर के विभिन्न थाना क्षेत्रों में घूम रहे हैं। आज ततारपुर थाना के शांति समिति के सदस्यों के साथ बैठक की और यह जानने का प्रयास किया कि हमारी बटालियन शांति और सद्भाव के कार्य को कैसे तेजी से कर सकती है और उसमें यहाँ के लोग हमारे लिए कितने सहायक हो सकते हैं। इस पर हमने अध्ययन किया है। उन्होंने कहा कि यहाँ की शांति समिति के सदस्य काफी सक्रिय हैं और मुस्तैद है। लोगों के साथ इनका जुड़ाव और समाज में शांति अमन के लिए संकल्पित है। बैठक में ततारपुर थाना अध्यक्ष श्रीकांत चौहान, ललमटिया थाना प्रभारी हरेंद्र कुमार, विश्वविद्यालय थाना प्रभारी दिलशाद के साथ शांति समिति के सदस्यों के अलावा विभिन्न संगठनों के प्रतिनिधि उपस्थित थे। वहीं बैठक के बाद सहायक कमांडेंट आर ए एफ एक सौ चौवालीस अल्फा के अभिषेक कुमार के नेतृत्व में ततारपुर और विश्वविद्यालय थाना के क्षेत्रों में फ्लैग मार्च भी निकाला गया। वहीं दूसरी ओर मुजाहिदपुर थाना से भी बिसहरी पूजा को लेकर फ्लैग मार्च निकाला गया। नाथनगर प्रखंड के नूरपुर मोहल्ले का यह मंदिर बहुत ही पुरानिक है। यहाँ पर प्रतिदिन सैकड़ों की संख्या में श्रद्धालु पूजा करने मंदिर परिसर पहुंचते हैं। आपको बता दें, मंदिर परिसर में नाले की व्यवस्था और निकासी नहीं होने के कारण गंदा पानी परिसर में जमा हो जाता है, जिससे मंदिर में पूजा अर्चना करने वाले भक्तों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वहीं मंदिर परिसर में नाला नहीं होने से पानी की निकासी नहीं होने के कारण मंदिर के अगल बगल घरों में भी पानी घुस जाता है।
में पड़ता है।
नूरपुर पंचायत में, नाथनगर प्रखंड नूरपुर पंचायत है।
हाँ,
तो इसमें जो है पानी जो आया हुआ है, तो क्या निकासी इसका क्या कुछ निकासी?
कोई निकासी नहीं है, देखिए रहे हैं क्या स्थिति है, कोई निकासी नहीं।
अच्छा, कोई निकासी नहीं है। तो निकासी नहीं है तो कितने दिन से पानी है यहाँ पे?
चार पाँच दिन से है
चार पाँच दिन से बारिश का पानी।
बारिश का पानी।
तो क्या इसमें कोई किसी को बोलने के लिए गए थे?
मुखिया प्रमुख
बोल सब यहाँ देखने वाला नहीं है, कोई नहीं है, देखबे करते हैं।
मंदिर में कोई देखने वाला नहीं है।
कहाँ देख रहा है?
ये कौन सा मतलब कौन कहते हैं, कौन मंदिर है? दुधेला, दुधेला काली स्थान में कौन कौन भगवान का मंदिर है यहाँ?
दुधेला काली स्थान, काली माँ का है, भोला बाबा का है, बजरंग बली है, साईं बाबा हैं।
अच्छा, और और तो डूबा है कौन कौन मंदिर है इसमें?
महंत तीन मंदिर तो डूबले है, दो ठो खाली ऊपर में है।
अच्छा अच्छा, साईं बाबा और दुधलेश्वर धाम डूबा हुआ है, महंत बाबा भी डूबा हुआ है।
हाँ, महंत बाबा भी तीनों।
तो आपका परिचय?
नौगछिया प्रखंड के कोसी पार ढोलबज्जा अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के मुख्य द्वार पर मानदेय वृद्धि सहित नौ सूत्री मांगों को लेकर ढोलबज्जा, खैरपुर, कदवा और कदवा दियारा पंचायत की आशा कार्यकर्ताओं ने आशा फैसिलिटेटर बबीता कुमारी के नेतृत्व में जमकर विरोध प्रदर्शन और नारेबाजी की। अस्पताल की ओ पी डी सेवा में भी अफरा तफरी का माहौल व्याप्त रहा। ढोलबज्जा अस्पताल में आशा कार्यकर्ताओं ने अपने दोनों हाथों में मेहंदी रचित नारा भी लिखा था, जिसमें लिखा था, हमसे जो टकराएगा चूर चूर हो जाएगा, एक हजार में दम नहीं, दस हजार से कम नहीं, दिल्ली पटना खोलो कान नहीं तो होगा चक्का जाम, नीतीश तेजस्वी हाय हाय, धमकी देना बंद करो, जेल जाएंगे देख लेंगे, आपकी आशा कैसी है, लक्ष्मी बाई जैसी है। आशा कार्यकर्ताओं ने बताया कि हाथों में मेहंदी रचाकर कुंभकर्णी सरकार को नींद से जगाना चाहती हैं। कोरोना काल में प्रधानमंत्री के आह्वान पर थाली बजाने का काम किया था। थाली बजाने का मुख्य उद्देश्य कोरोना को भगाना था। इस बार हम लोगों के द्वारा थाली बजाकर गूंगी बहरी बन बैठी राज्य सरकार को जगाना है। अगर हम लोगों की मांगों पर सहानुभूति पूर्वक विचार नहीं किया गया तो आंदोलन को और तेज किया जाएगा। आशा कार्यकर्ताओं ने बताया कि मात्र एक हजार के अल्प मानदेय पर इस महंगाई में कैसे कार्य किया जाएगा, यह सोचने वाली बात है, जबकि हम लोगों के द्वारा लगातार कई महत्वपूर्ण कार्य किए जाते हैं। राज्य सरकार से आग्रह है कि आशा को कम से कम दस हजार के मानदेय के साथ हम लोगों की सारी मांगे पूरी की जाए। प्रदर्शन करने वालों में झुमलता देवी, कल्पना कुमारी, कृष्णा भारती सहित कई आशा कार्यकर्ता मौजूद थे।